नमस्कार दोस्तों, आप लोग देख रहे हैं भारतीय रेलवे का नया न्यूज channel और इस वीडियो अपडेट में हम जानेंगे आखिर बिहार से झारखंड के बीच कहां पर नई रेल लाइन का कार्य किया जाना है और यह कब तक होगा पूरा। तो चलिए शुरू करते हैं और वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब अवश्य कर दें। मालदा मंडल के पोरैया हाट से गोड्डा के बीच नई रेल लाइन का निर्माण कार्य शुरू हो गया है। लॉकडाउन के कारण निर्माण कार्य में बाधाएं आई थी और अब सब कुछ सामान्य हो जाने के बाद सितंबर तक नई रेल लाइन बिछाने का काम पूरा हो जाएगा। नई रेल लाइन का तोहफा के रूप में यात्रियों को मिलेगा और लाइन बनने के बाद सी आर एस जांच होगी। इसके बाद ट्रेनों का परिचालन शुरू होगा और यह लाइन भागलपुर से जुड़ जाएगा। बिहार से झारखंड की नई रेल लाइन जुड़ने से कई जिला के लोगों को सहूलियत होगी और यहां से देश के राजधानी और दूसरे राज्यों के लिए ट्रेनें चलेगी। गोड्डा से भागलपुर के रास्ते नई दिल्ली के लिए हमसफर चलाने का भी प्रस्ताव रेलवे बोर्ड ने दिया है। इसके साथ ही बत्तीस किलोमीटर गोड्डा हंसडीहा भागलपुर नई रेल लाइन में पोरैया हाट तक रेल लाइन पर ट्रेन का परिचालन सितंबर दो हज़ार उन्नीस से शुरू हो गया है। इसके साथ ही अब इस साल नई ट्रेनें को लेकर के भी मंथन चली जा रही है और यहाँ पर उम्मीद जताई जा रही है कि जल्द ही इस रूट पर ट्रेनों की संख्या बढ़ाई जाएगी और नई ट्रेन का भी संचालन शुरू होगा। इसके साथ ही नई रेल लाइन का भी कार्य प्रगति पर है और मिली जानकारी के अनुसार इस नई रेल लाइन को जल्द पूरा कर लिया जाएगा, क्योंकि यह लॉकडाउन में इस कार्य को रोक दिया गया था। पोरैया हाट गोड्डा के बीच सोलह किलोमीटर लंबी नई लाइन में दो दर्जन से ज्यादा पुल पुलिया होंगे और इसमें से लगभग सभी पुल पुलिया का निर्माण पूरा कर लिया गया। पच्चीस नंबर पुल लंबा होगा और इस पर रेल ट्रैक बिछाने का काम अगले सप्ताह से शुरू होगा। गोड्डा पोरैया हाट स्टेशन के बीच पटरी बिछाने का काम शुरू हो गया है और दो से तीन महीने के अंदर लाइन बिछाने का पूरा हो जाएगा काम। इसके साथ ही नए सेक्शन पर ज्यादा काम बचा नहीं है और लॉकडाउन के लिए काम बंद हो गया था, लेकिन तेजी से काम अब होने लगा है तो लोगों की उम्मीद भी बढ़ चुकी है। आने वाले नेक्स्ट वीडियो अपडेट में कुछ और जानकारी आपको हम इस नई रेल लाइन पर देंगे। तब तक के लिए इस वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।